गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कक्षा पाँच के हिंदी क्लास में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, हम स्वच्छता इकाई का अभ्यास कर रहे थे। हमने इस इकाई को अच्छी तरह से समझ लिया है। आज हम इस इकाई के अभ्यास और स्वाध्याय के प्रश्नों को समझेंगे। तो आप सब तैयार हैं ना? तो चलो सब अपनी पाठ्यपुस्तक निकालें, हम प्रश्नों को समझते हैं। इकाई तेर, स्वच्छता। अभ्यास प्रश्न एक, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। नंबर एक, आप अपनी पाठशाला में किन किन चीज़ों की सफाई करते हैं? तो विद्यार्थी मित्रों, आपको अपनी पाठशाला में आप किन किन चीज़ों की सफाई करते हो इनके बारे में लिखना है। जैसे कि आप अपने क्लासरूम में श्याम फलक, श्याम फलक यानी कि ब्लैक बोर्ड, अपने स्कूल का मैदान, अपने पाठशाला का मैदान, कुर्सी, मेज आदि की सफाई करते हो ना, तो उनके बारे में आपको लिखना है। नंबर दो, गंदगी से हमें कौन कौन सी बीमारियां होती है? आपको पता चल ही गया होगा कि जहाँ गंदगी होती है वहाँ पर बीमारियाँ तो होती है। तो कौन कौन सी बीमारियाँ होती है? जैसे कि उल्टी, जुकाम, बुखार, डस्ट आदि बीमारियाँ होती है। आप और भी लिख सकते हो। नंबर तीन, सफाई के लिए किन किन चीज़ों का उपयोग किया जाता है? मित्रों, आपके घर में सफाई तो होती होगी, होती है ना? तो आपकी मम्मी सफाई के लिए कौन-कौन सी चीज़ का उपयोग करती है, तो उनके बारे में आपको लिखना है। कौन-कौन से साधन का उपयोग करते हैं। नंबर चार, पाठशाला के अलावा आप और कौन-कौन सी जगह सफाई का काम करते हैं? विद्यार्थी मित्रों, पाठशाला के अलावा आप कौन-कौन सी जगह सफाई करते हो या सफाई के लिए सफाई में मदद करते हो, तो उनके बारे में आपको यहाँ पर लिखना होगा।
विद्यार्थी मित्रों, अब हम स्वाध्याय के प्रश्नों को समझते हैं। प्रश्न एक, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। नंबर एक, अजय के मोहल्ले में मोहन ने क्या देखा? अजय जब मोहन के मोहल्ले में पहुंचा तो उसने देखा कि कूड़ादान तो पड़ा है, लेकिन कूड़ा कूड़े में नहीं पड़ा। तो कूड़ा कहाँ पड़ा है? कूड़ा कूड़ादान के बाहर फैला हुआ दिखाई दे रहा है। और क्या देखा उसने कि कूड़े के आसपास मक्खियाँ भी भिनक रही है। कूड़ेदान की चारों ओर गंदगी फैली हुई दिखाई दे रही है। नंबर दो, मोहल्ले में गंदगी क्यों फैली हुई थी? सोचो, क्यों गंदगी फैली हुई थी? हम्म क्योंकि मोहल्ले के लोग कूड़ा कूड़ादान में डालने की बजाय कहाँ डालते थे? सड़क पर ही डाल देते थे, इधर उधर डाल देते थे और सफाई की वो लोग चिंता करते नहीं थे, इसीलिए मोहल्ले में गंदगी फैली हुई थी। नंबर तीन, अध्यापक बच्चों को अजय के मोहल्ले में क्यों ले गए? सोचो और लिखो। नंबर चार, हम नगर पालिका की मदद कैसे कर सकते हैं? विद्यार्थी मित्रों, आपको तो पता ही होगा कि नगर पालिका हमारे शहर की सफाई का ध्यान रखती ही है, लेकिन हमारा भी कर्तव्य बनता है कि हम भी हमारे मोहल्ले और शहर की सफाई का ध्यान रखें। नंबर पाँच, हमें अपना घर और मोहल्ला क्यों साफ रखना चाहिए? विद्यार्थी मित्रों, मुझे पता है कि आप अपना घर और मोहल्ला ज़रूर साफ रखते होंगे, लेकिन क्यों रखते हो उसका उत्तर आपको यहाँ पर लिखना होगा। विद्यार्थी मित्रों, आपको स्वच्छता इकाई को अच्छी तरह से पढ़ना है और बाद में इस प्रश्नों के उत्तर लिखना है। नंबर दो, नीचे दिए गए विशेषणों का वाक्य में प्रयोग कीजिए। विद्यार्थी मित्रों, आगे हम विशेषण के बारे में समझ ही गए हैं, फिर भी एक बार हम फिर से यहाँ पर समझते हैं कि विशेषण किसे कहते हैं।
संज्ञा शब्द की विशेषता बताने वाले शब्द को विशेषण कहते हैं। संज्ञा संज्ञा यानी कि कोई भी नाम, किसी भी प्राणी, पशु, पक्षी, व्यक्ति के नाम, पदार्थ को हम संज्ञा कहते हैं। तो किसी भी नाम को विशेष बनाने के लिए हम जो शब्द का उपयोग करते हैं उसे विशेषण कहते हैं। यहाँ पर आपको कुछ शब्द दिए गए हैं। यह शब्द का उपयोग करके आपको वाक्य बनाने होंगे। यहाँ पर एक उदाहरण भी दिया गया है। देखो, उदाहरण, सुंदर। यह सुंदर का शब्द का उपयोग करके आपको वाक्य बनाना है। बाग में सुंदर फूल खिलते हैं। मित्रों, बाग में फूल तो खिलते हैं, लेकिन फूल कैसे खिलते हैं? तो फूल सुंदर खिलते हैं। तो यहाँ पर जो सुंदर लिखा है वह विशेषण है। यहाँ पर आपको अच्छा, कोमल, लाल, सफ़ेद यह शब्द दिए गए हैं। उनका उपयोग करके आपको वाक्य बनाना है। प्रश्न तीन, अ अंगों को काम से मिलाइए। मित्रों, यहाँ पर अंगों के नाम लिखे हैं। वह कौन सा काम करता है वह आपको ढूंढना है और उसको मिलाना है। कान से, आँख से, नाक से, पैर से, हाथों से, दांतों से, मुंह से कौन सा काम होता है यह आपको ढूंढना है। ब सही मिलान को वाक्य में लिखिए और क्रिया को रेखांकित कीजिए। विद्यार्थी मित्रों, आपने ऊपर जो जोड़ बनाई है वो जोड़ को आप वाक्य में लिखोगे। जैसे कि यहाँ पर एक उदाहरण दिया गया है। नंबर एक, कान से गाना सुनते हैं। इस तरह आपको और भी जोड़ मिलाकर वाक्य बनाने होंगे। जैसे कि आँख से फिल्म देखते हैं, विद्यार्थी मित्रों, यह वाक्य लिखने के बाद आपको वाक्य में जो क्रिया है उनके नीचे अंडरलाइन करनी होगी, उसे रेखांकित करना है। क्रिया किसे कहते हैं यह तो आपको पता ही होगा। हम जो भी कार्य करते हैं उसे क्रिया कहते हैं। मित्रों, खाना खाना, सोना, गाना, पीना, उठना, बैठना, खेलना, कूदना, यह सब क्रिया है जो वाक्य के अंत में आते हैं। यहाँ पर उदाहरण दिया गया है कि कान से गाना सुनते हैं, तो सुनते हैं यह क्रिया है, तो उसके नीचे अंडरलाइन की गई है, तो आपको भी इस तरह अंडरलाइन करनी होगी। नंबर चार, नीचे दिए गए दृश्य का वर्णन लिखिए। मित्रों, यहाँ पर आपको एक दृश्य दिया गया है। इस दृश्य को ध्यान से देखिए और इनके बारे में छः से सात वाक्य लिखिए। प्रश्न पाँच, निम्नलिखित विषयों पर चर्चा करके लिखिए। मित्रों, यहाँ पर दो विषय दिए गए हैं। नंबर एक मेरा गांव और नंबर दो मेरी दिनचर्या। उसके बारे में आपको अपने माता-पिता से चर्चा करनी है और लिखना है। नंबर एक मेरा गांव, तो आपको अपने गांव के बारे में लिखना है। आप चाहे तो अपने माता-पिता से उसके बारे में जान सकते हैं। और नंबर दो मेरी दिनचर्या। मेरी दिनचर्या यानी कि आप सुबह से शाम तक आप क्या करते हो उसके बारे में आपको लिखना होगा। विद्यार्थी मित्रों, पाठ्यपुस्तक में दिए गए विषयों के अलावा मैं आपको और दो विषय देती हूँ जिनकी चर्चा आपको अपने माता-पिता से करनी होगी। नंबर एक, समय का महत्व और स्वच्छता का महत्व। यह दो विषयों पर आपको अपने माता-पिता के साथ चर्चा करनी होगी। नंबर छः, बनाइए या लगाइए। अपने आसपास के लोगों को स्वच्छता के प्रति जागरूक करने के लिए अपने साथियों के साथ मिलकर पोस्टर बनाइए और सार्वजनिक स्थानों पर लगाइए। विद्यार्थी मित्रों, आप अपने मित्र के साथ बैठकर कई सूत्र लिख सकते हैं, जैसे कि स्वच्छता वहाँ प्रभुता, कूड़ा कूड़ेदान में ही डाले, ऐसा लिखकर आप जहाँ पर बहुत गंदगी होती है वहाँ पर आप यह पोस्टर लगवा दो।
लोग यह सूत्र पढ़कर वहाँ पर कूड़ा नहीं डालेंगे। विद्यार्थी मित्रों, आपको ऐसे सूत्र पहले तैयार करने होंगे, ओके। नंबर सात, पता कीजिए और लिखिए, स्वस्थ रहने के लिए हमें क्या करना चाहिए, क्या नहीं। तो विद्यार्थी मित्रों, स्वस्थ रहने के लिए आप कूड़ा कहाँ डालोगे, कूड़ेदान में या बाहर? यह आपको दो भाग में लिखना है। स्वस्थ रहने के लिए हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, ओके।
दोस्तों, आपको स्वच्छता इकाई के प्रश्न समझ में आ गए होंगे। दोस्तों, आपको भी स्वच्छता का ध्यान रखना है, क्योंकि जहाँ पर स्वच्छता है वहाँ आरोग्य तो है ही, लेकिन वहाँ पर भगवान का निवास भी होता है। तो हम फिर मिलेंगे। स्वच्छ रखो, स्वस्थ रहो।